तो आज हम बात करेंगे मैथ्स जो ग्रुप डी में आता है उसके ऊपर। तो पहले हम इसका सिलेबस का जो पिछला वीडियो में आपको कुछ गलत थोड़ा सा इधर उधर हो गया था उसको हम सही करते हैं। तो हमारा सिलेबस जो है 100 जो क्वेश्चन आता है उसमें से जनरल साइंस मतलब साइंस से 25 क्वेश्चन है आता है, मैथ से 25, रीजनिंग से 30 और जनरल अवेयरनेस से 20 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन। तो अगर हम सबसे पहले अगर टाइमिंग का बात करें तो पूरा 90 मिनट मिलता है। अगर हम टाइम मैनेजमेंट का बात करें तो टाइम इसमें काफ़ी अच्छा खासा आपका मैथ के लिए मिल जाता है। जैसा कि मान लीजिए जनरल अवेयरनेस के लिए और जनरल साइंस के लिए 5-5 मिनट रखते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, मैक्सिमम 10 मिनट। 10 मिनट में ये आराम से आपका बन जाएगा। और अगर रीजनिंग का बात करते हैं, रीजनिंग एक क्वेश्चन पे 1 मिनट, 1 मिनट नहीं चलिए थोड़ा सा ज़्यादा लग गया, मान लीजिए 40 मिनट लग गया, उतना भी चलेगा। तो 40 10 50, और इधर आपका फिर भी 40 मिनट बच रहा है, मतलब 25 क्वेश्चन के लिए 40 मिनट, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। एक क्वेश्चन पे 1 मिनट भी काफ़ी होता है, यहाँ पे आपको 40 मिनट मिल रहा है। करीब करीब मान के चलिए कि एक क्वेश्चन पे 1.5 से भी ज़्यादा मिनट, 1.5 मिनट से भी ज़्यादा समय मिल रहा है। तो टाइम का कोई इशू नहीं है, तो टेंशन लेना नहीं है टाइम का। और शॉर्टकट मेथड से अभी कम जाए, लेकिन बहुत कम लिमिटेड वे में, जितना कम से कम हो, जितना आप कन्वेंशनल मेथड में बनाते उतना अच्छा है। अगर कोई बनाते हैं शॉर्टकट में ज़्यादा घुसने का ज़रूरत नहीं है, अगर ऐसे ही बनता है तो ऐसे ही बनाइए, क्योंकि समय इसमें काफ़ी मिलता है। अगर बुक का बात करें तो अगर मैथ्स के से जुड़ा हुआ अगर सबसे अच्छा बुक है ग्रुप डी का तैयारी करने के लिए तो वो है RS Agarwal. Overall NTPC के लिए भी और ग्रुप डी के लिए भी, दोनों के लिए बेस्ट किताब है RS Agarwal. उसमें लगभग जितना टॉपिक दिया हुआ है उसको कवर कर लीजिए, और थोड़ा मोड़ा आपको एडवांस के लिए जैसे ट्रिग्नोमेट्री से भी कुछ क्वेश्चन आ रहा है और ज्योमेट्री से कुछ क्वेश्चन आ रहा है, तो उसका मतलब कि कुछ कुछ जो मतलब बेसिक चीज़ सब पढ़ लीजिए उसमें से, ताकि आपका ओवरऑल जो है थोड़ा मोड़ा क्लियर हो जाए, मतलब पूरा आइडिया। अब देखिए, अब आपको करना क्या है, आप करीब करीब मान के चलिए हमको लगता है 20 से 25 टॉपिक ही इसमें है, मतलब पूरा मैथ्स का सिलेबस में। सिलेबस को पूरा देख लीजिए एक बार अच्छे से। उसके बाद करना क्या है, हमको काम किस तरह करना है उसके ऊपर हम बात करते हैं। सबसे पहले मैथ्स के लिए एक स्पेशल कॉपी बनाइए, थोड़ा सा मोटा मोटा कॉपी। अब उसमें क्या करना है, फर्स्ट पेज पे आपको करना क्या है कि पूरा शुरू से लेके मतलब फर्स्ट पेज पे पूरा सिलेबस को लिख दीजिए, एक नंबरिंग करके। एक नंबर में मान लीजिए number system, 2 number HCF LCM, 3 number में आपका जो भी चीज़ आ रहा हो, decimal, problem and edges, surds and indices, percentage, profit and loss, ratio proportion, pipe system, time and work, time and distance, मतलब जितना भी सिलेबस है पूरा लिख दीजिए। लिख दिए। उसके बाद क्या करना है, कि आपको हर एक टॉपिक को, ठीक है, एक टॉपिक को लिखना है, उसके ऊपर उसको अच्छे से बुक से पढ़ लेना है। और बुक से नहीं समझ में आया तो यूट्यूब चैनल से पढ़ लीजिए, बहुत सारा चीज़ है जहाँ से आप इसको मतलब इसको समझ सकते हो, हर एक टॉपिक को समझ सकते हैं। तो अगर बुक से समझ में आ जा रहा है तो ठीक है, नहीं तो चैनल का सहारा ले सकते हैं, वहाँ से पढ़ सकते हैं। वहाँ पे बहुत अच्छा अच्छा तरीका से बताया गया है कोई भी टॉपिक को अच्छे से क्लियर करके। उसके बाद RS Agarwal का जो बुक है उसका फर्स्ट 5 क्वेश्चन और लास्ट 5 क्वेश्चन बना लीजिए, ताकि थोड़ा सा आइडिया लग जाए कि इसमें किस टाइप का क्वेश्चन आता है। और हर मतलब कॉपी में ही आपका जो कॉपी बनाएंगे उसी के बीच बीच में मतलब एक आप हम स्क्रीनशॉट दे दे रहे हैं यहाँ पे, उस तरह का एक नोट बनाइए और घेर दीजिए पूरा रेड पेन से। अगर ब्लू पेन से लिखना है तो रेड पेन से उसको घेर दीजिए। उसमें क्या रहेगा, उसमें नोट्स करके कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लगे, प्राइम नंबर जो होता है, या फिर कोई फार्मूला आपको अच्छा लग रहा हो, फार्मूला अच्छा क्या फार्मूला जो इम्पोर्टेंट फार्मूला है उसको लिख लीजिए, ताकि आप कभी भी कॉपी पलटे तो वहीं पे डायरेक्ट आपका नज़र जाए। तो और उससे वहीं पे लिखने से इसलिए अच्छा ये होगा कि आप याद रहेगा कि इसके बाद ये फार्मूला आया था, जहाँ जहाँ फार्मूला यूज हो रहा है वहाँ पे लिख लीजिए, उससे आपका मतलब अच्छा से क्लियर हो जाएगा। इससे होगा कि आपका नोट्स जो है बहुत जल्दी तैयार होगा और अच्छा से तैयार होगा। अब आपका पूरा सिलेबस लगभग रेडी हो जाएगा। अगर आप मान लीजिए आप पढ़ भी चुके हैं, या फिर इधर उधर से मान लीजिए कभी प्रॉफिट लॉस पढ़ लिए, कभी ज्योमेट्री पढ़ लिए, कभी ट्रिग्नोमेट्री पढ़ लिए, तो इससे क्या होगा, एक सीक्वेंस में आप पूरा बुक को ख़त्म हो जाएगा धीरे धीरे। कोई अगर कमज़ोर है तो उस पर ज़्यादा ध्यान दे दीजिए। अगर हम मान के चले तो एक दिन में टाइमिंग का बात करें तो एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा 2 घंटा, मैक्सिमम 2 घंटा आपको समय देना है। तो मान के चलिए कि एक दिन में आपका 2 से 3 टॉपिक कवर हो जाएगा। तो पूरा टॉपिक कवर करने के लिए 10 से 15 दिन मैक्सिमम से मैक्सिमम लगेगा। और रिवीजन करना कैसे है, रिवीजन करने के लिए कुछ नहीं करना है, हर एक टॉपिक से एक क्वेश्चन लीजिए, थोड़ा सा हार्ड हार्ड क्वेश्चन लीजिए और उसको अच्छे से बनाइए। मतलब हार्ड क्वेश्चन कम से कम एक क्वेश्चन हर एक टॉपिक का कम से कम बनाते रहिए। उससे क्या होगा, आपका कॉन्सेप्ट जो है अच्छे से क्लियर होगा। उसके बाद सेक्शन वाइज मतलब मैथ्स का ही सिर्फ मॉक टेस्ट कभी कभी आपको बना लेना है, सप्ताह में देख लेना है कि किस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है। और एक बार तो ज़रूर से ज़रूर आपका सिलेबस जो है इस तरह जिस तरह हम बता रहे हैं उस तरह जल्दी से जल्दी आपका सिलेबस ख़त्म होगा। ये नहीं कि बस हम लगे हुए हैं पूरा RS Agarwal का 100 का 100 क्वेश्चन बना रहे हैं, 150 क्वेश्चन बना रहे हैं, तो उस सबसे करने से भी कुछ नहीं होगा। समय कम है तो उस अनुसार से आपको टॉपिक को, हर एक टॉपिक को कवर करना है। अगर ऐप का बात करें टेस्ट देने के लिए तो सबसे बेस्ट जो ऐप है वो है टेस्ट बुक का ऐप। और अगर यूट्यूब चैनल, वो तो जो आपको अच्छा लगे सर्च करके देखिए, जो अच्छा लगे उसको कर लीजिए। ये था आपको मैथ्स से जुड़ा हुआ ओवरऑल मतलब जितना भी स्ट्रेटेजी था उसके ऊपर डिस्कशन। और भी अच्छा हमको आइडिया लगेगा उसके ऊपर हम फिर से वीडियो लाएंगे। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलता है अगले वीडियो में। Thank you and keep watching.